नेपाल के निवासी सदा सुखी रहें और यहां सदियों तक राम की खुशबू ऐसे ही फहराती रहे। भारत हिंदू राष्ट्र की।
लंदन के बाद नेपाल में बाबा का डंका। दिव्य दरबार में नेपाल के भक्तों की भाग्य वाली पर्ची। राम का नाम अटल, हिंदू राष्ट्र का संकल्प। बाबा बागेश्वर की हुंकार, दरबार में उमड़ा जन सैलाब। बागेश्वर सरकार नेपाल में इन दिनों हनुमंत कथा सुना रहे हैं। कथा सुनने के लिए लाखों की भीड़ हर दिन पहुंच रही है। वहीं बाबा कथा के साथ साथ अपने सनातनी हिंदू राष्ट्र के एजेंडे को भी आगे बढ़ा रहे हैं।
काठमांडू में लोगों ने हमसे पूछा कि आप चाहते क्या हो, तो हमने उन्हें कहा मंदिरों में भीड़, सड़कों पर तूफान चाहिए। उन्होंने पूछा चाहते क्या, हमने कहा मंदिरों में भीड़, सड़कों पर तूफान चाहिए, राम राज्य से भरा पूरा हिंदुस्तान और नेपाल राष्ट्र चाहिए।
नेपाल के चितवन में हनुमंत कथा कर रहे पंडित dhirendra शास्त्री भारत और नेपाल के रिश्तों को रामायण काल से जोड़ रहे हैं, तो नेपाल को अपना ननिहाल बता रहे हैं। साथ ही नेपाल में हिंदू राष्ट्र की हुंकार भर रहे हैं।
और हम इसलिए प्रसन्न हैं क्योंकि हम अपने ननिहाल आए हैं। ये हमारा ननिहाल है। और कुछ लोग मामा जी लग रहे, मामी जी और मामा जी आए हैं, जनकपुर से पूज्य महाराज जी आए हैं, श्री महंत जी आए हैं, ये हमारे मामा जी लगते हैं। तो धन्य हैं नेपाल के वासी जिन्हें माता जानकी को बहना के रूप में सौभाग्य प्राप्त हुआ है।
बाबा बागेश्वर सरकार ने नेपाल में लगे दिव्य दरबार का मकसद भी लोगों को समझा दिया। dhirendra शास्त्री ने कहा कि नेपाल का सनातनी जाग रहा है, चिंता मत करो, हम तुम्हारा पीछा छोड़ने वाला नहीं है। पर्चा, दरबार, कथा तो बहाना है, असलियत में तो भक्तों को हनुमान जी का बनाना है।
और हमें लग रहा है नेपाल का सनातनी जाग रहा है।
बताओ, जाग रहा है कि नहीं? जोर से बोलो जरा, जाग रहा है? और चिंता मत करो, हम तुम्हारा पीछा छोड़ने वाले नहीं हैं। पर्चा और दरबार और कथा तो बहाना है, असलियत में तुम सबको हनुमान जी का बनाना है। क्यों? क्योंकि कलयुग में केवल और केवल संकट मोचन हनुमान जी हैं। हमारे तुम्हारे पास हैं विपत्तियां, और विपत्तियों को हरण करने वाले केवल बागेश्वर हनुमान जी हैं। जो बागेश्वर बालाजी के चरणों से जुड़ जाता है उसकी विपत्ति मिट जाती है और सन्यासी बाबा की कृपा हो जाती है।
हनुमंत कथा के दूसरे दिन बाबा ने अपना दिव्य दरबार सजाया था। भक्त अपनी पर्ची खुलने का इंतजार कर रहे थे, लेकिन बागेश्वर सरकार दरबार में भारत और नेपाल के बीच हिंदू राष्ट्र की पर्ची पर पर्ची खोलते जा रहे थे।
लोगों, अगर तुम भी हनुमान जी की कृपा चाहते हो तो जगह जगह भटकना बंद करो, दूसरे मजहबों में झांकना और ताकना बंद करो। अगर तुम्हें चाहिए ही कृपा तो बागेश्वर बालाजी के चरणों से जुड़ जाओ। बागेश्वर हनुमान जी जैसा ताकत पर हम इतना कह सकते हैं, पूरी दुनिया में ललकार करके हमारा मानना है, कलयुग में जो भगवान को अंधविश्वास, झूठ, फरेब, सनातन धर्म को गलत बताते थे, उनके मुंह पर तमाचा मारने के लिए ही बागेश्वर बालाजी का दरबार लगता है। जो कहते थे भगवान नहीं होते, दिव्य शक्तियां नहीं होती, ये सब कपोल कल्पना है, ये सब झूठ है, ऐसे लोगों के मुंह पर तमाचा है बागेश्वर बालाजी।
पंडित dhirendra shastri ने नेपाल से एक बार फिर bageshwar dham के चमत्कार पर सवाल उठाने वालों को आड़े हाथों लिया है। बाबा ने कहा कि वो ऐसे लोगों की पोल खोलते रहेंगे।
दिव्य शक्तियां नहीं होती, ये सब कपोल कल्पना है, ये सब झूठ है, ऐसे लोगों के मुंह पर तमाचा है बागेश्वर बालाजी का दरबार। बड़े बड़े बुद्धिमान, बड़े बड़े तार्किक, बड़े बड़े विद्वान, बड़े बड़े न्यूज चैनल, बड़े बड़े कैमरा bageshwar dham की पोल खोलने आए, पर खुद खुलवा कर चले गए। <laughs> हैं? उनकी भी ठटरी बाहर गई। अच्छा, ठटरी कौन कौन जानता है? हैं? अच्छा, तुम लोग ठटरी जानते हो? अरे मान लिया तो हमको तो लग रहा है कि हम भारत में ही बैठे हैं। सच बताएं, नेपाल आकर के हमको बहुत आनंद आ रहा है। अब हम नेपाल आते ही रहेंगे और यहां पर सनातनीय हिंदुओं को जगाते ही रहेंगे।
बागेश्वर सरकार ने अपने विरोधियों को चैलेंज करते हुए कहा कि कोई भी धर्म हनुमान जी की शक्तियों का सामना नहीं कर सकता है।
मजहब हैं, सनातन धर्म के संतों को छोड़कर बाकी कोई भी हनुमान जी की शक्तियों का सामना नहीं कर सकता है।
जो कोई दुनिया का ऐसा मजहबी कहता हो कि हम कर सकते हैं, वो आ जाए, उसका पैंट गीला करके भेजा जाएगा। हाँ, ये हम हनुमान जी के बल पर, राम जी के बल पर, गुरुदेव देखो हम कोई चमत्कारी नहीं है, हमारे पास कोई सिद्धि शक्ति नहीं, लेकिन राम नाम के चरणों का प्रभाव और बागेश्वर बालाजी के चरणों का प्रभाव है। जो कह दिया जाएगा, जो लिख दिया जाएगा, वही सत्य होगा। बोलो जय सिया राम, जय श्री राम, जय सिया राम। इसलिए नेपाल के लोगों, अब जगह जगह तुम्हें भटकने की आवश्यकता नहीं, यत्र तत्र चमत्कारों में तुम्हें पड़ने की आवश्यकता नहीं, तुम्हें जगह जगह तांत्रिकों के चक्करों में पड़ने की आवश्यकता नहीं, तुम्हें यत्र तत्र उपाय कराने की दूसरे मजहबों में रविवार शनिवार किसी भी दिन जाने की आवश्यकता नहीं। नेपाल के लोगों जाग जाओ, अपने ही सनातन धर्म में हनुमान जी जैसे देवता विराजमान हैं, जिनके पास सब समस्या का समाधान है।
बाबा ने लोगों की अर्जी सुनने के साथ साथ उनके नेपाल आने का उद्देश्य भी साफ कर दिया। dhirendra शास्त्री ने कहा कि वो नेपाल में राम भक्तों को जगाने आए हैं। नेपाल के चितवन धाम से बाबा बागेश्वर ने ऐसा संदेश दिया जो भारत और नेपाल के रिश्तों को मजबूत करने वाला है।